एक कारकम जिसको सरदार पटेल जेनती से प्रारम किया गया है एक भारत स्रेष्ट भारत विवित्ताओं से भरा देश है हमारा निरंतर प्रयास होना चाहिए एकता को बढ़ाने वाली चीजों को बल कैसे मिले इन विवित्ताओं को के साथ अपनापन कैसे बने है कभी तो क्या होता है हम एक ही देश में रहने के बाद भी हमें अज्ञान होता है अपने ही देश के विश्य में और इसलिए राज्यों से कहां गया है एक राज्य दूसरे राज्य साथ एमोई करें पैर बनाएं अब जैसे तमील नाडू तमील भाषा इतनी सम्रिद्ध भाषा है मैं सच बताता हूं भारत के रिच्छनेस को ताकत देने वाली तमील भाषा है लेकिन हमारा कोई परिचय ही नहीं है क्योंना हमारा कोई राज्य एक साल के लिए तमील काड़ साथ का एमोई करें हमारे उस राज्य के बच्चे पांच तमील गीच सिखें सो तमील वाक्य देखें उनके आलफावेट्स पहचानने कब सिख लें एक आध बार तमील फिल्म फेस्टिवल उस राज्य में हो कभी तमील बच्चों के साथ खेलकुद का करकम हो इस राज्य के बच्चे तमील नाडू में टूरिजम के लिए जाए भारत के इतने राज्य हैं एक राज्य दुसरे राज्य से जिसको जो राज्य ठीक लगे जैसे हरियाना ने तेलंगणा के साथ किया है गुजरात ते साथ 36 के साथ किया हुआ है किसी ने बंगाल के साथ किया है किसी ने आसाम के साथ किया है इसको हम बल दे और भारत के यह जो रीचने से हैं इसको हम नजर अंदाज न करें एक बार कुछ चूनेंगे जानेंगे और यह तो मैं हम भी बोलते हैं लेकिन, हमारी बाते हैं यह हमारी बारत स्रेश भारत का रिकम को बन देना चाहिए, हमारे जैसे विवित्भा से बरेते देश में आव़स्यक है